Hello students, welcome to Competition Community's YouTube channel. Competition Community के यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम है Pranjal Singh and I am the faculty of law in the Competition Community. और आज आप सभी स्टूडेंट्स के लिए मैं लेके आया हूं हमारे chhattisgarh excise act का एक और वीडियो लेक्चर। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम डिस्कस करने वाले हैं सेक्शन 2, 3, 4, 5, 6, यानी कि सेक्शन 2, 3, 4, 5, 6 यानी कि चैप्टर 1 इस वीडियो लेक्चर में हम खत्म करेंगे। ये इस प्लेलिस्ट का दूसरा वीडियो लेक्चर है, तो अगर आप पहली बार इस वीडियो को देख रहे हैं तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप जाके हमारा पहला वीडियो देखें जो आपको इसी प्लेलिस्ट में मिल जाएगा, जिसमें हमने डिस्कस किया था कि एक्चुअल में chhattisgarh excise act है क्या, वो किन पोर्शंस को कवर करता है, उसका हमारे लिए रेलेवेंस क्या है। उसके साथ ही साथ हमने उसके सिलेबस को भी डिस्कस किया था, उसके इंडेक्स को भी एनालाइज किया था और साथ ही साथ हमने समझने की कोशिश करी थी कि excise act क्यों जरूरी है, excise act centre excise act से कैसे अलग है। इन सारे कॉन्सेप्ट्स को हमने बिल्ड किया था। तो आप अगर उस कॉन्सेप्ट को मिस कर जाएंगे तो शायद आपको आगे समझने में दिक्कत हो, इसलिए मेरी आपसे दरख्वास्त है कि आप पहले वो वाला वीडियो जरूर देख लें। अब हम शुरुआत करते हैं आज के अपने सेकंड वीडियो लेक्चर की, जिसमें हम डिस्कस करने वाले हैं कि chhattisgarh excise act का सेक्शन नंबर 2 यानी कि डेफिनेशन क्लॉज किस बारे में डिस्कस करता है। तो जल्दी से शुरुआत करते हैं, समझने में मजा आएगा, बहुत इंटरेस्टिंग है और बहुत ही आसान है। सेक्शन नंबर 2 हम डील करने वाले हैं। शुरुआत हम कर रहे हैं सेक्शन 2 से। सेक्शन 2 के सब क्लॉज 1 में जो डेफिनेशन आपको मिलेगी, जो कि अमेंडमेंट के बाद ऐड हुई थी, वो है एजेंसी की। एजेंसी की डेफिनेशन क्या कह रही है? एजेंसी की डेफिनेशन कह रही है firm registered under Companies Act, the Partnership Act 1932 and proprietorship firms. इसका मतलब यह है कि कोई भी ऐसी फर्म या कोई भी ऐसी फर्म जो कि रजिस्टर हुई है कंपनी एक्ट या पार्टनरशिप एक्ट 1932 के तहत, तो उसको हम इस एक्ट के अंतर्गत एक एजेंसी मान लेंगे। आपको केवल इतना ही समझना है डेफिनेशन क्लॉज में, आगे इसका पूरे एक्ट में भी कोई खास रेलेवेंस नहीं है। हम आगे बढ़ते हैं और दूसरी डेफिनेशन को समझने की कोशिश करते हैं। 2(1)A यानी कि सेक्शन नंबर 2 का सब क्लॉज 1 का ए अमेंडमेंट के बाद ऐड हुआ बियर। बियर, अब सर, अब इसमें बहुत सारे बच्चे मुझे ये बताएंगे कि सर बियर के बारे में आप हमें ज्ञान मत दीजिए, आपसे बहुत ज्यादा है हमें होगा आपको, लेकिन excise act में बियर क्या कह रही है उसको समझने की तो कोशिश कर लेते हैं। इसमें कह रहा है beer includes ale, stout, porter and all other fermented liquors usually made from malt. Malt क्या होता है सर, किस बला का नाम है? तो ये जो फोटो यहाँ पे लगा रखी है ये माल्ट की फोटो है। तो ये कह रहा है कि ale, stout, porter and all other fermented liquor. Fermented liquor का मतलब क्या है? फर्मेंटेड लिकर का मतलब ये हुआ कि एक बक्से में आपने पानी डाला, उसके अंदर ये जो माल्ट है इसको डाला और आपने उसको फर्मेंट होने के लिए कुछ समय के लिए छोड़ दिया। जब वो एक रात, दो रात या एक महीने, दो महीने, डिपेंडिंग ऑन द क्वालिटी, जब वो तैयार हो जाता है तो उसको फर्मेंटेड प्रोसेस के तहत कहते हैं कि वो लिकर बनके तैयार हुई। तो इस एक्ट के अंतर्गत फर्मेंटेशन के प्रोसेस से बनी कोई भी शराब जो कि माल्ट से बनी हो उसको हम क्या मानेंगे? बियर। बस इतना ही कॉन्सेप्ट आपको समझना है। ठीक है सर, आगे बढ़ते हैं।
उसके बाद सेक्शन 2 के सब क्लॉज 2 में आता है बॉटलिंग। ये नाम से ही क्लियर है सर, इसमें कुछ भी ऐसा नहीं है जो हमें ना पता हो। बॉटलिंग का मतलब है means to transfer liquor from a cask or other vessel to a bottle, jar, flask or other similar for the purpose of sale and bottling includes rebottling. इसका मतलब सिर्फ इतना है कि कोई भी फ्लास्क होता है, जार होता है, जग होता है, उससे आप क्या कर रहे हैं, एक शराब को दूसरे कंटेनर में डाल रहे हैं तो उसको बॉटलिंग माना जाएगा। और एक चीज और इसमें बोल दी जो यहां पे लिखा हुआ है रीबॉटलिंग, इसका मतलब यह है कि उसमें इंक्लूडेड रीबॉटलिंग भी होगा, यानी कि एक बार एक शराब एक बोतल से इस्तेमाल हो गई, दोबारा उस बोतल को लाके आपने नई शराब उसमें भरी तो उसको भी बॉटलिंग माना जाएगा इस एक्ट के तहत। इसका मतलब क्या है, बॉटलिंग का मतलब यह है कि शराब को किसी कंटेनर में या किसी जार में यूजफुल पर्पस के लिए भरना, उसको हम बॉटलिंग मान लेंगे। ठीक है सर, आगे बढ़ते हैं और हमारे पास क्या है, इसके बाद आता है chief revenue authority. Chief revenue authority का मतलब क्या है, रेवेन्यू से आप क्या समझते हैं? रेवेन्यू का मतलब वही होता है सर जो टैक्स कलेक्शन होता है जिससे सरकार अपना सब कुछ चलाती है, तो वही रेवेन्यू है। इसका मतलब क्या लिखा हुआ है यहाँ पे, chief revenue authority means the authority declared by the state government to be the chief revenue authority for the purpose of this act. बकवास सी डेफिनेशन। क्या बोला इसने? इसने बोला इस एक्ट के अंतर्गत चीफ रेवेन्यू अथॉरिटी वो अथॉरिटी होगा जिसको स्टेट गवर्नमेंट डिक्लेयर करेगी कि वो चीफ रेवेन्यू अथॉरिटी बने। ये तो ऑब्वियस सी बात है। और इस एक्ट के तहत मैं आपको एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात बता दूं कि जो चीफ रेवेन्यू अथॉरिटी है ना, जो कि स्टेट गवर्नमेंट डिक्लेयर कर रही है, इस एक्ट में बाकी जितनी भी पावर्स है ना वो स्टेट गवर्नमेंट ही डिस्कस कर रही है। तो आपको पूरे एक्ट में पढ़ने को मिलेगा कि स्टेट गवर्नमेंट बताएगी कि क्या करना है। तो एक तरह से इस एक्ट का माई बाप कौन है? स्टेट गवर्नमेंट। तुक्का लगाने में आगे काम आएगा। ठीक है सर, अब आता है हमारे पास सब क्लॉज 2, सेक्शन 2 का सब क्लॉज 4। ये बात करता है कॉमन ड्रिंकिंग हाउस की। फोटो बहुत अच्छे से बता रही है कि कॉमन ड्रिंकिंग हाउस क्या होता है। अब अगर मैं इन अ कॉन्सेप्ट बात करूं कि कॉमन ड्रिंकिंग हाउस क्या होता है तो आपके मन में क्या पिक्चर बनेगी? एक ऐसा कोई छत के नीचे बैठे हैं जहां पे उस उस प्लेस को, उस जगह को स्पेशली इस हिसाब से डिजाइन किया गया है कि लोग वहां आके पिए, मस्ती करें, मैच देखें और एक दूसरे से गप मारे। तो कॉमन ड्रिंकिंग हाउस का मतलब ऐसा ही है जैसे यहाँ पे आपको सनी देओल जी एंजॉय करते हुए देख रहे हैं अपने दोस्तों के साथ। आप में से भी बहुत लोग होंगे जिन्होंने ऐसा एक्सपीरियंस लिया होगा। तो ये बात कुछ वैसी ही कर रहा है। ये क्या कह रहा है? Means a place where drinking of liquor is allowed for the profit or gain of the person owning. इसका मतलब ये है कि कोई ऐसी जगह जिसको स्पेशली इसलिए बनाया गया हो ताकि वहां पे लोग आके क्या कर सकें, लिकर कंज्यूम कर सके, पी सके, एंजॉय कर सके। और वो क्यों बनाई गई है? कोई सोशल सर्विस नहीं हो रही है, वो प्रॉफिट और गेन के लिए बनाई गई है। यानी कि उसके ओनर ने उसका एस्टैब्लिशमेंट इसलिए किया है कि वो लोगों से पैसे ले उस फैसिलिटी के लिए और अपना प्रॉफिट करे, अपने गेन करे। और हैविंग द केयर और management and control of such place whether by way of charge for the use of the place और for drinking facility provided or otherwise howsoever. इसका मतलब यह है कि या तो वो ओनर के लिए प्रॉफिट कर रहा है, या तो जिस पर्सन ने उस जमीन को किराए पे लिया और उसके बाद वहां पे एक फैसिलिटी बनाई जहां पे लोग बैठ के शराब पी सके, तो उसको कॉमन ड्रिंकिंग हाउस कहेंगे। तो बेसिकली कॉमन ड्रिंकिंग हाउस उस जगह को कहा जाएगा जिस जगह को आपने स्टैब्लिश किया है ताकि लोग वहां बैठ के अल्कोहल कंज्यूम कर सकें और आप उसको प्रॉफिट की नजर से देख रहे हो। यानी कि प्रॉफिट एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है इस डेफिनेशन क्लॉज के अंदर। तो common drinking house, Sunny Deol ji, हमें पता है बात किसकी हो रही है।
आगे बढ़ते हैं सर, अब आता है एक शब्द डीनेचर्ड। ये कहां पे दिया हुआ है सर? ये दिया हुआ है सेक्शन 2 के सब क्लॉज 5 में। ठीक है सर, डीनेचर्ड का मतलब क्या है? Means rendered unfit for human consumption in such manner as may be prescribed by the government in this behalf. अभी क्या कह रहा है, सरकार क्या करेगी इस बिहाफ में बताएगी कि कौन कौन से ऐसे डीनेचर्ड स्पिरिट है या डीनेचर्ड अल्कोहल है जो कि ह्यूमन कंजम्पशन के लिए ठीक नहीं है। अब आपके मन में पहला सवाल आना चाहिए कि सर डीनेचर्ड का मतलब क्या होता है? डीनेचर्ड का मतलब यह होता है कि वो अल्कोहलिक कंसिस्टेंसी तो है, इसका मतलब वो अल्कोहल ही है, लेकिन वो ह्यूमन कंजम्पशन के लिए सही नहीं है। इसका एक बहुत अच्छा एग्जांपल आपको देना चाहता हूं। जैसे कि आप मान के चलिए टॉयलेट क्लीनिंग की जो चीजें होती है ना, वो भी अल्कोहल से बनी होती है, लेकिन वो कई केसेस में क्या हो जाती है, डीनेचर्ड हो जाती हैं। फैक्ट्री में, मशीनों में कई जगह पे इस्तेमाल होता है अल्कोहल से रिलेटेड चीजें, लैब्स में कई जगह इस्तेमाल होती हैं अल्कोहल से रिलेटेड चीजें, लेकिन ये वो अल्कोहल नहीं है जो आप पी सकते हैं, तो वो क्या हो गई, डीनेचर्ड हो गई। इसका मतलब इस पूरे एक्ट में जहां कहीं भी आपको डीनेचर्ड पढ़ने को मिलेगा तो आपको उससे केवल एक बात कनेक्ट करनी है कि वो अनफिट है ह्यूमन कंजम्पशन के लिए, यानी कि अल्कोहल नेल पेंट रिमूवर में भी हो सकता है, लेकिन वो आपके लिए ह्यूमन कंजम्पशन के लिए सही नहीं है। ठीक है सर, जैसे यहां पे एक लिया हुआ है डीनेचर्ड है, क्यों है? क्योंकि ये इंडस्ट्रियल यूज के लिए बनी हुई है। ठीक है सर, आगे बढ़ते हैं। आगे हमें मिला एक्साइजेबल आर्टिकल। अब मैंने आपको कल जो मैंने वीडियो बनाया था और आपसे डिस्कस किया था कि एक्साइज का मतलब क्या होता है, तो एक्साइज का मतलब और कुछ भी नहीं होता कि जो अल्कोहल है या उससे रिलेटेड इंटॉक्सिकेंट्स हैं, इंटॉक्सिकेंट ड्रग हैं जो इस एक्ट के अंतर्गत आते हैं, उनके ऊपर लगाया गया कोई टैक्स या उनको रेगुलेट करने का माध्यम। तो एक्साइजेबल आर्टिकल क्या हुए? एक्साइजेबल आर्टिकल वो हुए जो excise act के अंतर्गत जिनके ऊपर टैक्सेस इंपोज किए जा सकते हो या जिनको रेगुलेट किया जा सकता हो। अब भाई अल्कोहल में तो बहुत सारी चीजें हैं, हमने कल के वीडियो लेक्चर में देखा था कि सेंट्रल अलग चीज को देखेगी, स्टेट अलग चीज को देखेगी। तो इस एक्ट के अंतर्गत कौन कौन से वो शराब हैं या कौन कौन सी वो इंटॉक्सिकेंट चीजें हैं, कौन कौन से लिकर्स हैं जिनको आप मान लेंगे कि वो क्या है, एक्साइजेबल आर्टिकल है इस एक्ट के अंतर्गत। चलो फटाफट समझने की कोशिश करते हैं। Any alcoholic liquor for human consumption, यानी कि कोई भी अल्कोहलिक लिकर, यानी कि कोई भी शराब जिसमें अल्कोहल हो जो ह्यूमन कंजम्पशन के लिए बनी हो, सबसे पहले तो वो एक एक्साइजेबल आर्टिकल है, यानी कि सारी की सारी शराबें इसके अंदर आ गई। Any intoxicant drug, intoxicant drug का मतलब क्या होता है, भांग वगैरह, तो जो भी भांग वगैरह है वो भी इस एक्ट के अंतर्गत आ गया। Opium as defined in clause 15 and poppy straw as defined in clause 18 of section 2 of the NDPS Act. अब एनडीपीएस एक्ट में आप जाएंगे तो आपको उसकी डेफिनेशन मिलेगी, लेकिन आपको घुसने की बिल्कुल जरूरत नहीं है, मैं आपको केवल इतना बता देता हूं। ओपियम, पॉपी स्ट्रॉ, ये सब एक तरह से भांग और इससे रिलेटेड सारे ड्रग्स के बारे में है। ये इस तरह से इनको लिया जाता है, इंटॉक्सिकेटिंग ड्रग में आते हैं और ये भी एक्साइजेबल आर्टिकल है इस एक्ट के अंतर्गत। इसमें आपको अंदर घुस के टेंशन लेने की बिल्कुल जरूरत नहीं है, एनडीपीएस खोलने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। Excise duty and countervailing duty ये दिया हुआ है सेक्शन 2 के 6 ए में, यानी कि अमेंडमेंट से ऐड हुआ। एक्साइज, एक्साइज ड्यूटी और काउंटरवेलिंग ड्यूटी क्या होती है, एक बार डेफिनेशन को पढ़ते हैं, फिर मैं आपको एक्सप्लेन कर दूंगा कि ये क्या होता है। Means any such excise duty or countervailing duty as the case may be, as is mentioned in entry 51 of list 2 in the 7th schedule to the constitution.
कल मैंने आपको सेवन शेड्यूल दिखाया था, लिस्ट टू दिखाया था, एंट्री 51 दिखाई थी, जिसके तहत जो है excise act यहाँ पे हमारे स्टेट में लागू होता है। अब मैं आपको केवल कॉन्सेप्ट समझाता हूं कि एक्साइज ड्यूटी और काउंटरवेलिंग ड्यूटी में फर्क क्या होता है। एक्साइज ड्यूटी वो ड्यूटी है जो आप किसी भी इंटॉक्सिकेंट या लिकर के ऊपर लगा रहे हैं, यानी कि मान के चलते हैं एक शराब की बोतल है, उसके ऊपर आपने एक्साइज ड्यूटी लगाई 20% की, अगर वो 100 रुपए की थी तो वो 120 रुपए की बिकेगी, क्योंकि 20 रुपए का टैक्स जो है आपने उससे वसूला। ठीक है सर, अब आती है काउंटरवेलिंग ड्यूटी। अब सर ये किस प्रकार की ड्यूटी है? तो ये भी एक प्रकार का क्या है, टैक्स ही है, लेकिन ये टैक्स लगाया जाता है किसके ऊपर, फॉरेन लिकर के ऊपर मोस्टली। यानी कि मान के चलिए एक शराब है जो कि है रॉयल स्टैग इंडिया में, जो कि 500 रुपए की बिक रही है, और एक हम अमेरिका से एक्सपोर्ट कर रहे हैं, और अमेरिका से उसको लाने के बाद जो टैक्सेस लगाए, टैक्स लगाने के बावजूद वो 400 रुपए की बिक रही है। तो जाहिर सी बात है अगर दोनों शराबें सेम हैं, उनका कॉम्पोजिशन सेम है, मार्केट वैल्यू सेम है, वो सेम कैटेगरी को बिलोंग करती है, और उसमें से एक जो हमने बाहर से मंगाई उसके ऊपर क्या हुआ, टैक्सेस लगाने के बावजूद, क्योंकि टैक्स तो सेम लगेंगे, उसका प्राइस कम था, तो जाहिर सी बात है लोग उस 400 वाली शराब को खरीदेंगे, इसीलिए काउंटरवेलिंग ड्यूटी लगाई जाती है। यानी कि अपने होम प्रोड्यूस जो लिकर्स हैं, होम प्रोड्यूस जो शराब है, उसको रेट को मैनेज करने के लिए तो उसके ऊपर काउंटरवेलिंग ड्यूटी यानी कि एक्स्ट्रा ड्यूटी लगा दी जाएगी। उसके ऊपर जो 20% लग रहा था अब उसके ऊपर 40% लगा देंगे, ताकि वो जो प्राइस है, वो जो कॉस्ट है, वो हमारे जो लोकल शराब है उसके बराबर में आ जाए। काउंटरवेलिंग का ड्यूटी का मतलब केवल इतना होता है कि जो बाहर की शराब आ रही है उसको इंडियन शराब से रिलेटेड मैच करने के लिए, ताकि कोई इनजस्टिफिकेशन ना रहे, कोई मिसमैच ना रहे, इसीलिए उसके ऊपर एक्स्ट्रा ड्यूटी इंपोज करते हैं ताकि प्राइस बैलेंस हो जाए। ठीक है सर, आगे बढ़ते हैं। अब हमारे पास आता है सेक्शन 2 के सब क्लॉज 7 में हमने पढ़ा एक्साइज ऑफिसर। अब एक्साइज ऑफिसर समझाने के लिए कोई ज्यादा मेहनत करने की मुझे जरूरत नहीं थी, मेरे पीछे की तस्वीर अगर आप देखेंगे तो आप तुरंत समझ जाएंगे। इनको तो सब पहचानते हैं भाई, शादी में जरूर आना, सत्तू जी। तो ये कौन थे? ये भाई एक आईएएस थे, और आईएएस क्या थे? लखनऊ के आपके कलेक्टर थे। तो यहां पे भी बात कुछ ऐसी कही गई है। क्या बात कही गई है सर? बात यह कह रहा है कि कोई भी एक्साइज ऑफिसर इस एक्ट के अंतर्गत कौन माना जाएगा? सबसे पहले तो एक कलेक्टर, यानी कि कलेक्टर हमेशा एक एक्साइज ऑफिसर है बाय डिफॉल्ट, बाय वर्च्यू। उसके साथ ही साथ और एनी ऑफिसर, इसके अलावा और भी किसी ऑफिसर्स को स्टेट गवर्नमेंट क्या कर सकती है, बोल सकती है कि आप, आप जो है एक एक्साइज ऑफिसर हैं और उसकी ड्यूटी को परफॉर्म करेंगे। और उसके साथ ही साथ एनी अदर पर्सन भी लिखा हुआ है अपॉइंटेड और invested with powers under section 7। इसका मतलब एक कलेक्टर हमेशा रहेगा, कोई भी सरकारी अधिकारी जिसको सरकार क्या करे सेक्शन 7 के तहत ये पावर दे, ये ड्यूटी दे कि अब से आप एक एक्साइज ऑफिसर होंगे, और उसके साथ ही साथ किसी पर्सन को भी ये स्टेट गवर्नमेंट सेक्शन 7 के अंतर्गत क्या कर सकती है, एम्पावर कर सकती है कि अब से आप एक्साइज ऑफिसर की ड्यूटीज को परफॉर्म करेंगे। ठीक है सर, आगे बढ़ते हैं। अब हमारे पास आया सेक्शन नंबर 2 का सब क्लॉज 8, जो कि डील करता है एक्साइज रेवेन्यू से। अब मैं आपको पहले ही बता चुका हूं, हमने ड्यूटीज को पढ़ा, एक्साइज ड्यूटी, काउंटरवेलिंग ड्यूटी। अब जरा एक्साइज रेवेन्यू को समझने की कोशिश करते हैं। ये क्या कह रहा है? Means revenue derived और derivable from any duty, fee, tax, penalty, payment other than a fine imposed by a court or confiscation imposed or ordered or agreed to under the provisions of this act or any other law for the time being in force.
Relating to liquor और इंटॉक्सिकेटिंग ड्रग। सिंप्लीफाई कर देता हूं आपके लिए, ये केवल इतना कह रहा है कि किसी भी शराब या इंटॉक्सिकेटिंग ड्रग, यानी कि इंटॉक्सिकेटिंग लिकर हो सकता है, इंटॉक्सिकेटिंग ड्रग हो सकता है, जो इस एक्ट के अंतर्गत आते हैं, हमने एक्साइजेबल आर्टिकल की डेफिनेशन में देख लिया था, तो उनके ऊपर लगाया गया कोई भी duty, fees, tax, penalty, payment, यानी उनसे किसी भी तरह का पैसा जो वसूला जा रहा है वो एक्साइज रेवेन्यू के अंडर में आ जाएगा। बात सही है सर, इजी है। लेकिन इसमें एक कैच की बात क्या बताई, other than fine imposed by a court of law. इसका मतलब क्या है कि कोर्ट ने अगर इस मामले में कोई फाइन लगाया है और उस फाइन को जो वसूला जा रहा है वो एक्साइज रेवेन्यू में नहीं आएगा, उसको छोड़ के किसी भी एक्साइजेबल आर्टिकल में या एक्साइज के मैटर पे किसी भी प्रकार का कोई भी पैसा लिया जा रहा है तो वो एक्साइज रेवेन्यू के अंडर में आ जाएगा। एक सवाल आपसे ये पूछा जा सकता है कि भाई कोर्ट जो वसूल रहा है वो क्यों नहीं आएगा? तो सर वो इसलिए नहीं आएगा क्योंकि वो कोर्ट का मैटर है, कोर्ट, कोर्ट किसी एक्साइज डिपार्टमेंट के अंडर तो नहीं आती है। कोर्ट ने अगर कोई फाइन वसूला है, कोर्ट ने अगर कोई फाइन इंपोज किया, इसका मतलब उसका कंटेम्प्ट वगैरह कुछ हुआ था, तो वो उसके जो भी राइट्स हैं उसमें चला जाएगा। अगली डेफिनेशन में आगे बढ़ते हैं। सब क्लॉज 2 का 9 बोलता है भाई, सेक्शन 2 का सब क्लॉज 9 एक्सपोर्ट के बारे में। अब एक्सपोर्ट में क्या मुझे बताने की जरूरत है, पीछे तस्वीर लगी हुई है, आपको बहुत क्लियरली दिख रहा है। एक्सपोर्ट का मतलब होता है अपनी जगह से बाहर भेजना, लेकिन इस डेफिनेशन में कुछ कैच है। क्या है कैच करने लायक? Means to take out of the state. हमने पहले तो समझ लिया कि स्टेट से बाहर ले जाना, otherwise then across a customs frontier as defined by central government. अब ये कस्टम्स फ्रंटियर सर किस बला का नाम है, ये तो हमें समझ ही नहीं आया। इसका मतलब आपको समझा देते हैं। कस्टम्स फ्रंटियर का मतलब आप समझने की कोशिश करिए। आपने सुना होगा कस्टम ऑफिसर्स रहते हैं, तो कस्टम ऑफिसर्स जो है देश के अंदर आने जाने वाले जो भी चीजें उस पर नजर रखते हैं। तो सेंट्रल गवर्नमेंट ने जो कस्टम्स के हिसाब से डिजाइन कर रखा है ना हमारा मैप आउट, कि भाई अगर महाराष्ट्र से सी रूट के थ्रू अगर कुछ दुबई जा रहा है तो वो कस्टम लोग चेक करेंगे, तो वो अलग मैटर है। यहां पे एक्सपोर्ट का मतलब क्या है, अपने स्टेट से बाहर ले जाना, क्योंकि ये chhattisgarh excise act है, लोकल एक्ट है। तो यहां पे इस, इस पूरे एक्ट में एक्सपोर्ट का मतलब क्या है, एक्सपोर्ट का मतलब है कि छत्तीसगढ़ से बाहर कुछ भेजना, उसको एक्सपोर्ट माना जाएगा। और अदरवाइज क्या नहीं माना जाएगा, कस्टम्स फ्रंटियर, यानी कि अगर आप छत्तीसगढ़ से अमेरिका भेज रहे हैं तो यहां पे एक्सपोर्ट के अंडर में नहीं आएगा। फिर वो जो आपका, अ, सेंट्रल जो भी आपका एक्सपोर्ट का लॉ है वो उसको गवर्न करेगा। Sub clause two, sub clause nine A, section 2 का सब क्लॉज नाइन ए होटल के बारे में बात करता है। अब होटल के बारे में क्या बताना, हर कोई गया हुआ है घूमने फिरने, कहीं ना कहीं कभी ना कभी होटल में रहा है, तो यहां पे भी वही लिखा हुआ है, मींस अ बिल्डिंग और a part of building wherein accommodation is provided for business purpose for monetary consideration. इसका मतलब कोई भी बिल्डिंग हो, सेट ऑफ बिल्डिंग्स हो सकती हैं, कोई भी ऐसी बिल्डिंग जहां पे क्या किया जा रहा है, एकोमोडेशन प्रोवाइड किया जा रहा है, ऐसा एकोमोडेशन जहां पे आप रह सकें, सो सकें, ऐसी जगह पे आपको रूम्स अवेलेबल कराए जा रहे हैं, लेकिन किस बेस पे, मॉनेटरी कंसिडरेशन के लिए। इसका मतलब वो जो आपको सर्विस प्रोवाइड कराई जा रही है, जो आपको रुकने की ऑफर किया जा रहा है, उसके बदले आपसे पैसा लिया जा रहा है। हम लोग कॉन्ट्रैक्ट में पढ़ते हैं कंसिडरेशन, इसका भी मतलब यहाँ पे कंसिडरेशन का वही है। तो अगर कोई ऐसा इंसान है जो मुफ्त में कोई लॉज खोल के रखा है तो उसको हम इस एक्ट के अंतर्गत होटल की डेफिनेशन में नहीं लेंगे। आगे बढ़ते हैं।
अब आता है हमारे पास सेक्शन 2 के सब क्लॉज 11 में इंपोर्ट। इंपोर्ट का मतलब क्या है? एक्सपोर्ट को हमने जैसे समझा था वैसे इंपोर्ट को यहां समझना है। Except in phrase import into India means to bring in the state. Export का मतलब था कि छत्तीसगढ़ से हमने मध्य प्रदेश कुछ भेजा तो वो एक्सपोर्ट हो गया, छत्तीसगढ़ से हमने केरला कुछ भेजा तो वो एक्सपोर्ट हो गया, केरला से अगर हमने छत्तीसगढ़ कुछ मंगाया तो वो इंपोर्ट हो गया, अगर हमने मध्य प्रदेश से कुछ छत्तीसगढ़ में मंगाया तो वो इंपोर्ट हो गया। और यहां पे भी जो अदरवाइज लिखा हुआ है उसका मतलब क्या है? अदरवाइज का मतलब और कुछ भी नहीं, सिर्फ इतना है कि अगर अमेरिका से छत्तीसगढ़ कुछ आ रहा है तो वो इस डेफिनेशन के अंतर्गत इंपोर्ट नहीं माना जाएगा, तब जो नेशनल लॉ है वो उसके ऊपर लगेगा। यानी कि विद इन इंडिया अगर आप इस स्टेट में जहां ये excise act लागू है उस जहां उसके जुरिस्डिक्शन के बाहर से अगर कुछ मंगा रहे हैं तो आप इंपोर्ट की डेफिनेशन को यहां पे मान लेंगे। ठीक है सर, आगे बढ़ते हैं। अब आता है सेक्शन 2 के सब क्लॉज 11 ए में इंटॉक्सिकेंट का मतलब क्या है? मींस एनी लिकर और इंटॉक्सिकेंट ड्रग। सीधी सीधी बात आपको मैं एग्जांपल से समझाने की कोशिश करूं, इंटॉक्सिकेंट का मतलब यहां पे सिर्फ यह है कि कोई भी ऐसा मादक पदार्थ या मादक द्रव्य। अब हिंदी में तो मैंने बता दिया, इंग्लिश में क्या मतलब है? लिकर का मतलब क्या होता है? शराब, यानी कि शराब कौन सी हो सकती है? रॉयल स्टैग, विस्की, वोदका, जो भी आप लोग पीते हैं वो क्या हो गई? वो हो गई एक लिकर। और इंटॉक्सिकेंट ड्रग का मतलब क्या हुआ? भांग, गांजा, चरस, इस सब की चीजों को क्या कहते हैं? इंटॉक्सिकेंट ड्रग। यानी कि आप समझ लीजिए एक सॉलिड फॉर्म में होता है, एक लिक्विड फॉर्म में होता है, तो उसी का डिफरेंशिएशन यहाँ पे दिया हुआ है। ये दोनों के दोनों किसमें आ जाएंगे? इंटॉक्सिकेंट की डेफिनेशन के अंडर में आ जाएंगे। चलिए सर आगे बढ़ते हैं। इसके बाद आता है हमारे पास सेक्शन 2 का सब क्लॉज 12 जो कि बात करता है इंटॉक्सिकेंट ड्रग के बारे में। इंटॉक्सिकेटिंग ड्रग हमने अभी देखा था कि इंटॉक्सिकेंट के अंदर इंटॉक्सिकेटिंग लिकर और ड्रग दोनों आ गया। अब ड्रग स्पेसिफिकली क्या है उसको समझ लेते हैं। The leaves, small stalks and flowering or fruiting tops of Indian hemp, cannabis sativa, including all forms known as bhang, sindhi, ganja. इसका मतलब क्या है? इंटॉक्सिकेंट ड्रग के अंदर आप सिर्फ इतना समझ लीजिए उसकी पत्तियां, जड़, उसकी स्टेम सब आ जाएगी। किसकी? ये जो इंडियन हेम्प प्लांट है जिसको भांग, सिंधी, गांजा तीनों कहते हैं, वो इंटॉक्सिकेंट ड्रग के अंदर आएंगे। ठीक है, ये जो उसका पॉइंट नंबर 2 है वो ओमिट हो चुका है तो उसको आपको स्किप करना है। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं उसके बाद क्या कह रहा है। Third point, any mixture with or without neutral materials of any of the above forms intoxicating drug or any drink prepared thereof. Intoxicant drug में और क्या आ गया? न्यूट्रल मटेरियल्स के बिना, यानी कि जैसे मान न्यूट्रल मटेरियल क्या होता है, जिसको ऐड करने से उसकी कंसिस्टेंसी में कोई चेंज नहीं आ रहा है, उसके फिजिकल फॉर्म में कोई चेंज नहीं आ रहा है, उसका ओवरऑल आउटपुट नहीं बदल रहा है। जैसे कि पानी, शराब में अगर आप पानी मिलाएंगे तो उससे शराब कुछ बदल के कुछ और नहीं बन जाएगी, वो वही की वही रहेगी। लेकिन शराब में अगर आप हार्पिक मिला देंगे तो वो जहर बन जाएगा। बस यही सा कॉन्सेप्ट है। तो ये कह रहा है कि ऊपर दिए गए चीजों के बारे में जहां हमने डिस्कस किया था, जहां हमने गांजा को देखा, हमने भांग को देखा, उसमें ऐड किया हो या ना किया हो, कोई भी न्यूट्रल मटेरियल, एक्स्ट्रा मटेरियल जो कि क्या कर रहा है उसकी कंसिस्टेंसी नहीं बदल रहा है, तो उसको भी हम मान लेंगे इंटॉक्सिकेटिंग ड्रग। यानी कि उनके साथ कुछ और भी ऐड किया तो भी वो इंटॉक्सिकेटिंग ड्रग ही रहेगा। उसके बाद आता है point number 4, any other intoxicating और narcotic substance which the state government may by notification declare. अब ये क्या कह रहा है, स्टेट गवर्नमेंट ने इसके अलावा अगर जो भी कुछ नारकोटिक सब्सटेंस है उसको डिक्लेयर किया कि भाई ये जो है आज से माना जाएगा इंटॉक्सिकेटिंग ड्रग, तो उसको भी हम इंटॉक्सिकेटिंग ड्रग मान लेंगे। आगे बढ़ते हैं सर।
इसके बाद हमारे पास जो आता है डेफिनेशन, वो आती है सेक्शन 2 के सब क्लॉज 13 में, जो कि बात करती है लिकर की। हमने अभी इंटॉक्सिकेटिंग ड्रग को समझा, अब लिकर को समझ लेते हैं। लिकर क्या है? Means intoxicating liquor and includes spirit of wine, spirit, wine, तारी, beer, all liquid consisting of all containing alcohol and any substance which the state government may declare. इसको दो पार्ट में डिवाइड करते हैं। पहला क्या कह रहा है? पहला तो ये कह रहा है कि भाई स्टेट गवर्नमेंट ने इसको बोल दिया, उसको हम लिकर मान लेंगे। दूसरा क्या कह रहा है? दूसरा कह रहा है कि सर कोई भी स्पिरिट हो, कोई और लिकर हो जिसके अंदर कोई इंटॉक्सिकेटिंग ड्रग हो, उसके साथ ही साथ तारी हो, इस तरह के एक्सेट्रा जितने भी लिक्विड फॉर्म में जो अल्कोहल है उसको हम मान लेंगे लिकर। अब स्पिरिट क्या होती है सर? स्पिरिट मैं आपको बताता हूं, कॉन्सेंट्रेटेड फॉर्म ऑफ अल्कोहल। जैसे कि आपको पता होगा जो अल्कोहल आपको मिल रही है उसके अंदर 30%, 20% ऐसे अल्कोहल का कंटेंट होता है। स्पिरिट में 80%, 90% अल्कोहल कंटेंट होता है, मतलब वो एकदम हार्ड फॉर्म में होती है जो ह्यूमन कंजम्पशन के लिए ठीक नहीं है। तो ऐसा कोई भी स्पिरिट हो, लिक्विड हो, किसी टाइप की बियर हो, तारी क्या होती है? तारी पाम ट्री से निकाली गई जो लिक्विड होता है उससे शराब बनती है, उसको ताड़ी कहते हैं। तो उस उस टाइप की सारी चीजें जो लिक्विड फॉर्म में हो उसको हम अल्कोहल इस एक्ट के अंतर्गत मान लेंगे। पीछे आपको फोटो भी दिख गई। अब सेक्शन 2 के 13 ए में क्या दिया हुआ है? लिकर वेंट्स दिया हुआ है सर। लिकर वेंट्स का क्या मतलब है? Shall mean retail shops that are licensed to sell liquor and shall not include any hotel and common drinking house. अब यहां पे आपको दो चीजें समझनी है। पहला क्या, लिकर वेंट का मतलब यह है कि वो सारी की सारी दुकानें, वो सारी की सारी शॉप जिनको शराब बेचने का क्या मिला हुआ है, लाइसेंस मिला हुआ है, यानी कि वो लाइसेंस है शराब बेचने के लिए, उसको लिकर वेंट कहेंगे। लेकिन लिकर वेंट दो जगहों को नहीं कहेंगे, पहला होटल्स को और दूसरा कॉमन ड्रिंकिंग हाउस को। ऐसा क्यों है सर? क्योंकि कॉमन ड्रिंकिंग हाउस पीने के लिए बना और होटल में भी शराब बेची नहीं जाती है। होटल्स के पास भी लाइसेंस केवल इस चीज का होता है, जो हम आगे इस एक्ट में देखेंगे भी, कि होटल्स के पास लाइसेंस है केवल कि वो अपने प्रमाइसिस के अंदर लोगों को पिला सकते हैं, उनको बेच नहीं सकते कि वो खरीद के अपने घर ले जाएं। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आगे आपको देखने और पढ़ने को मिलेगा। ठीक है सर, लिकर वेंट्स भी हमारा क्लियर है। अगली डेफिनेशन पे जाते हैं सेक्शन 2 के सब क्लॉज 14 में, जो कि बात करती है मैन्युफैक्चर के। यहां पे आपको लिखा हुआ कुछ नहीं दिखेगा, मेरे हाथ की आपको लिखा, लिखावट दिखेगी क्योंकि इसकी जो डेफिनेशन थी वो उड़ गई। तो मैन्युफैक्चर में क्या लिखा है? मैन्युफैक्चर का मतलब और कुछ नहीं है, वो एक प्रोसेस है जो कि नेचुरल भी हो सकता है और आर्टिफिशियल भी। नेचुरल प्रोसेस क्या हो सकता है कि आपने हाथ से उसको पीसा, या आपने क्या किया, एक शराब थी उसमें आपने एक पेड़ से कोई जूस निकाला, उसको निकाल के कंटेनर में एक महीने के लिए छोड़ा, वो ऑटोमेटिक शराब बन गई, ये नेचुरल प्रोसेस है। आर्टिफिशियल प्रोसेस क्या है कि आपने कुछ बीजों को तोड़ा, उसको मिक्सी में पीसा, मिक्सी में पीसने के बाद आपने एक बहुत हाई प्रेशर वैक्यूम में उसको डाला एक मशीन में, और उससे जो कॉन्सेंट्रेटेड फॉर्म निकला उसमें आपने एक स्पिरिट को मिला के एक शराब नहीं तैयार करी, वो आर्टिफिशियल फॉर्मेट है। तो बेसिकली कोई भी ऐसा प्रोसेस जो कि नेचुरल हो, हाथ से बनाया हुआ हो या मशीन से बनाया हुआ हो, जो कि आर्टिफिशियल हो सकता है, आखिरी में उन दोनों प्रोसेस के अगर कोई इंटॉक्सिकेंट, यानी कि हमने देखा था इंटॉक्सिकेटिंग ड्रग या लिकर, यानी कि कोई सॉलिड फॉर्म में कोई ड्रग, भांग वगैरह, या कोई शराब जो कि लिक्विड फॉर्म में है, अगर उसका आउटपुट फाइनल आउटकम वो है तो हम उसको मान लेंगे कि वो मैन्युफैक्चरिंग प्लांट है, यानी वो मैन्युफैक्चर हो रहा है इस एक्ट के अंतर्गत किसी लिकर का या किसी इंटॉक्सिकेटिंग ड्रग का। ठीक है, सेक्शन 2 के सब क्लॉज 15 को देखते हैं। प्लेस, प्लेस का मतलब क्या है, बहुत वाइड है, हम सीआरपीसी में भी देखते हैं अरेस्ट वरेस्ट को कहां माना जाएगा। इंक्लूड्स हाउस, हाउस मतलब घर, बिल्डिंग, बिल्डिंग मतलब बहुत बड़ी बिल्डिंग, शॉप कोई दुकान, बूथ, बूथ मतलब कि क्या होता है, इलेक्शन के बूथ होते हैं वैसे ही बूथ, टेंट, टेंट तो आप सबको पता है, इंक्लोजर, इंक्लोजर का मतलब जहां पे आपने क्लोज स्पेस क्रिएट कर दिया उसको इंक्लोजर कहते हैं। स्पेस मतलब किसी भी प्रकार का escape, vessel, raft and vehicle, पानी में चलने वाली नाव और सड़क पे चलने वाली गाड़ी, इन सब के सबको प्लेस मान लिया जाएगा इस एक्ट के अंतर्गत। आगे बढ़ते हैं फटाफट, आता है 2 सब क्लॉज 16 जिसमें बात करी गई है सेल की। सेल क्या कह रहा है sir? Expression referring to sale includes any transfer otherwise than by way of gift, यानी कि कह रहा है किसी भी प्रकार का ट्रांसफर अगर हो रहा है किसी शराब का एक पर्सन से दूसरे पर्सन में, एक एंटिटी से दूसरी एंटिटी में, बस वो गिफ्ट नहीं होना चाहिए। क्यों? क्योंकि अगर सेल हो रहा है तो इसका मतलब यह है कि उनके बीच कंसिडरेशन होगा, यानी कि पैसे का एक्सचेंज होगा, और यहां पे इस एक्ट के अंतर्गत सेल भी उसी को माना जा रहा है। अगर गिफ्ट है तो इसका मतलब क्या है, out of affection and love हम दे रहे हैं, कॉन्ट्रैक्ट में हमने पढ़ा है, आईपीसी में हमने पढ़ा है। तो अगर आप ऐसे गिफ्ट कर रहे हैं तो अगर जहां पे कोई मॉनेटरी एक्सचेंज नहीं है तो उसको सेल नहीं माना जाएगा, इसलिए गिफ्ट का एक क्या हो गया, एक्सेप्शन हो गया। आगे बढ़ते हैं सर, उसके बाद आता है सेक्शन 2 का सब क्लॉज 16 ए जो कि बात कर रहा है सेल ऑफ लिकर की। सेल ऑफ लिकर का क्या मतलब है? Means the transfer of liquor from a liquor vend after after receiving consideration for consumption by the purchaser at a place other than the premises of the liquor vend. ये क्या कह रहा है, अब आप इस बात को समझिए, हमने क्या डिस्कस किया था कि कॉमन ड्रिंकिंग हाउस में और होटल्स में लिकर जो है वो बेची नहीं जा सकती। क्यों? क्योंकि वो पीने के लिए बनी है। और लिकर वेंट्स के बारे में क्या लिखा हुआ है, लिकर वेंट्स में लिखा हुआ है, सेल ऑफ लिकर के बारे में क्या लिखा हुआ है कि जो लिकर का सेल है जो बेची जाएगी वो केवल एक जगह से बेची जाएगी, वो जगह का नाम क्या है, लिकर वेंट्स। जो लिकर वेंट यहां पे लिखा हुआ है वहीं पे ये शराब बेची जाएगी। कब बेची जाएगी? जिसके पास लाइसेंस है वही बेच सकता है। कब बेचेगा? जब उसको उसके लिए कोई कंसिडरेशन यानी कि पैसा मिलेगा तब वो बेचेगा। और वो बेच किस कंडीशन पे सकता है, यहां आखिरी में लिखा हुआ है कंडीशन कि कोई ऐसी जगह पे वो बेचेगा जहां पे वो पीने के लिए अलाउ ना करे, यानी कि वो केवल बेच सकता है अगर उसने अपने प्रीमाइसेस में अलाउ कर दिया कि आप बैठ के शराब पी लीजिए तो उसका लाइसेंस कैंसिल हो सकता है। आगे बढ़ते हैं सर फटाफट। उसके बाद आता है सेक्शन 2 का सब क्लॉज 17 जो कि स्पिरिट के बारे में बात करता है। इसको मैंने आपको पहले ही बता दिया है। सबसे हार्डेस्ट फॉर्म ऑफ जो लिकर होता है यानी कि एकदम कॉन्सेंट्रेटेड फॉर्म, उसको स्पिरिट कहते हैं। Means any liquor containing alcohol obtained by distillation whether it is denatured और नॉट. ये बात कर रहा है कि भाई डिस्टिलेशन, उस प्रोसेस के बारे में मैं आपको आगे बताऊंगा कि डिस्टिलेशन प्रोसेस क्या होता है। ये कह रहा है डिस्टिलेशन के थ्रू जब कभी भी किसी अल्कोहल का आउटकम निकाला जाए, भले वो डीनेचर्ड हो, हो ना या हो या ना हो, इसका मतलब क्या है, डीनेचर्ड का मतलब यह है कि वो ह्यूमन कंजम्पशन के लिए ठीक हो या ना हो, इस बात से फर्क नहीं पड़ता। अगर उसको निकाला गया है हार्डेस्ट फॉर्म में, उसमें अल्कोहल कंटेंट ज्यादा है तो उसको स्पिरिट इस एक्ट के अंतर्गत मान लिया जाएगा। आगे बढ़ते हैं सेक्शन 2 के सब क्लॉज 17 ए पे। सप्लाई ऑफ लिकर का मतलब क्या है? Means the provision of liquor for consideration at hotels and common drinking house on the basis of licence that is issued. अब हमने जैसा कि देखा था कि कॉमन ड्रिंकिंग हाउस में शराब बिक नहीं सकती, अगर शराब बिक नहीं सकती तो सर वहां पे शराब पहुंचेगी कैसे?
लोग जरूरी थोड़ा ना हमेशा खरीद के वहां पहुंचे, तो इसका मतलब क्या है, वो आते हैं उनके पास सप्लाई ऑफ लिकर से, वहां सेल ऑफ लिकर नहीं होता है। तो इसका मतलब क्या है सप्लाई ऑफ लिकर का, कि जब कभी भी लिकर जो है कंसिडरेशन के थ्रू यानी कि पैसे के एक्सचेंज के थ्रू भेजी जाती है होटल्स में और कॉमन ड्रिंकिंग हाउस में कि वहां पे लोग जाएं और उसको कंज्यूम कर सकें, तो उसको सप्लाई ऑफ लिकर कहा जाएगा, सेल ऑफ लिकर नहीं कहा जाएगा। ठीक है सर, आगे बढ़ते हैं। उसके बाद आती है हमारे पास सेकंड लास्ट डेफिनेशन जो कि है सेक्शन 2 के सब क्लॉज 18 की, जिसमें बात हो गई है ताड़ी की। यहां पे आपको एक शख्स दिख रहे होंगे कुछ करते हुए, ये है ताड़ी का पेड़ यानी कि पाम ट्री, और इसके ऊपर एक कट लगाया जाता है और उसमें मटका लगाया जाता है और उससे जो जूस धीरे धीरे निकल के गिरता है उसी से बनती है ताड़ी की शराब। और यहाँ पे उसी के बारे में बात करी गई है, मीन्स फर्मेंटेड और unfermented juice drawn from any kind of palm tree. ये जो पाम ट्री का जूस है यहां से जो निकाला जाता है इसको काट के, उसी को कहते हैं ताड़ी। और यहां पे भी ताड़ी का मतलब वो है, चाहे वो फर्मेंटेड हो या अनफर्मेंटेड, मतलब कि उसको मटके में एक महीने के लिए छोड़ के उसको शराब बनाया गया हो या सीधे उसको बेचा जा रहा हो, दोनों के दोनों क्या माने जाएंगे, ताड़ी मान लिए जाएंगे। उसके बाद हमारे पास आता है सेक्शन 2 का सब क्लॉज 19 जो कि बात करता है ट्रांसपोर्ट की, means to move from one place to another within the state. इसका मतलब क्या है, आप जब देखेंगे मैन्युफैक्चर, हमने स्टार्टिंग में पढ़ा था मैन्युफैक्चर, ट्रांसपोर्ट, एक्सपोर्ट, इंपोर्ट, तो उसका मतलब होता है ट्रांसपोर्ट का कि जब आपके स्टेट में एक लोकेशन से दूसरी लोकेशन, यानी कि एक जगह से इंपोर्ट हो रहा है दूसरी जगह उसको एक्सपोर्ट कर रही है, उन दोनों के बीच में जो जो जगहें आई उसको ट्रांसपोर्ट के अंडर माना जाएगा कि जिन जिन एरिया में उसने कवर किया उसको माना जाएगा कि उन एरिया से वो ट्रांसपोर्ट होके गई। तो यहां पे हमारा सेक्शन नंबर 2 पूरा का पूरा खत्म होता है excise act का। हमने सारी डेफिनेशंस को कवर किया। अब हम जल्दी से जंप करते हैं आगे के कुछ पोर्शंस पे और समझने की कोशिश करते हैं कि आगे की बात क्या है। तो अब जो है सेक्शन 3 जो है वो हमारे लिए एग्जिस्ट नहीं करता है। तो सेक्शन नंबर 4 क्या कह रहा है, वो बता रहा है कंट्री लिकर और फॉरेन लिकर के डिफरेंस के बारे में। क्या है सर ये कंट्री लिकर और फॉरेन लिकर, देशी शराब और विदेशी शराब। अब बहुत बच्चे कंफ्यूज होते हैं, विदेशी शराब का मतलब यह है कि अमेरिका से एक्सपोर्ट होके आई है। ये बात सही है कि जो विदेशी शराब है, जो फॉरेन लिकर है, वो हो सकता है किसी फॉरेन ब्रांड की हो, लेकिन उसकी मैन्युफैक्चरिंग भी आपके स्टेट में ही हो रही है। आप अगर चाहें तो उसके बारे में रिसर्च कर सकते हैं। बहुत सारे ऐसे फॉरेन लिकर्स हैं जो अभी छत्तीसगढ़ के अंदर ही डेवलप किए जा रहे हैं। खैर, उनका जो फॉर्मूला है बस वो बाहर से अडॉप्ट किया गया है। ठीक है, तो ये कह रहा है स्टेट गवर्नमेंट बाय नोटिफिकेशन, जैसा कि हमें पता है स्टेट गवर्नमेंट माई बाप है, तो स्टेट गवर्नमेंट नोटिफिकेशन निकाल के ये बताएगी कि भाई साहब कौन सी शराब कंट्री लिकर है और कौन सी शराब फॉरेन लिकर है। कंट्री लिकर का मतलब हो गया देसी शराब और इसका मतलब हो गया विदेशी शराब। ठीक है सर, बात क्लियर है। और ये क्या कह रहा है, power to declare what shall be the deemed to be the country liquor. ये जो पावर है ये किसके पास वेस्ट है, स्टेट गवर्नमेंट के पास वेस्टेड है कि स्टेट गवर्नमेंट ये बताएगी कि कौन सी शराब कंट्री लिकर है, कंट्री लिकर मतलब देशी शराब, और कौन सी शराब फॉरेन लिकर है, फॉरेन लिकर मतलब विदेशी शराब। ठीक है सर, सेक्शन नंबर 5 पे आते हैं। ये आपका रिटेल एंड होलसेल के बीच का डिफरेंस बता रहा है। चलो उसको समझने की कोशिश करते हैं। इसका सब क्लॉज 1 कह रहा है सेक्शन नंबर 5 का कि the state government may by notification declare within respect either to the whole state or to any specified local area and as regards purchaser generally or any specified class of purchasers either generally or for any specified occasion what quantity of any intoxicant sell for the purpose of the limit of retail sale. Retail sale और होलसेल का मतलब क्या होता है? रिटेल सेल का मतलब होता है कि एक इंडिविजुअल यूनिट या तीन चार यूनिट बिकते हैं। जैसे कि अगर आप गए और आपने चार पैकेट मैगी खरीदी तो आपने रिटेल सेल से खरीदा।
अगर आप गए और आपने चार कार्टन मैगी खरीदी जिसमें, जिसके अंदर पर कार्टन 50 बॉक्स थे, यानी कि 200 यूनिट मैगी खरीदी, तो आपने होलसेल में खरीदा। तो यहाँ पे सिर्फ ये इतनी बात कह रहा है कि स्टेट गवर्नमेंट अगर चाहे तो वो क्या करे, किसी स्पेसिफिक एरिया के लिए या पूरे स्टेट के लिए, यानी स्टेट गवर्नमेंट के पास पावर है, वो बोल सकती है केवल बिलासपुर में या पूरे के पूरे स्टेट में इस शराब को कितनी क्वांटिटी में रिटेल सेल में बेचा जा सकता है। यानी कि अगर उसने बोला कि पाँच बोतलें जो है रिटेल सेल की लिमिट है, तो इस एक्ट के अंतर्गत मान लिया जाएगा कि पाँच बोतलें रिटेल में बेची जाएँगी, और अगर पाँच से ज्यादा का परचेज होगा तो वो होलसेल में हो जाएगा, जहाँ पे दाम थोड़ा कम होता है और बल्क में खरीदने की क्वांटिटी की जरूरत होती है। सब क्लॉज टू इसी के बारे में बात कर रहा है, वो हमें बता रहा है the sale of any intoxicant in any quantity in the excess of the quantity declared in respect there under under subsection one shall be deemed to be sale by wholesale. यानी कि रिटेल सेल किसको माना जाएगा, जो स्टेट गवर्नमेंट बताएगी जिस क्वांटिटी को। मान लेते हैं स्टेट गवर्नमेंट ने बोला पाँच बोतलें, तो वो रिटेल सेल की लिमिट हो गई। अब जो भी इंसान पाँच बोतलों से ज्यादा खरीदेगा उसको मान लिया जाएगा कि वो होलसेल है। वही कह रहा है हमारा सबसेक्शन टू, यानी कि सेक्शन फाइव भी हमारा क्लियर है सर। आगे बढ़ते हैं। अब जो है सेक्शन नंबर सिक्स, जो कि बड़ी मामूली सी बात कह रहा है, वो क्या है, saving of enactment. Saving of enactment क्या है सर? सेविंग ऑफ इनैक्टमेंट का मतलब सिर्फ ये है कि इस सेक्शन के अंदर, यानी कि इस एक्ट के अंतर, अंतर्गत दिया गया कोई भी प्रोविजन, कोई भी लॉ क्या नहीं करेगा, इन दो एक्ट्स को कभी भी ओवरलैप नहीं करेगा। कस्टम एक्ट को नहीं करेगा, इंडियन टैरिफ एक्ट को नहीं करेगा, और साथ ही साथ जो है कैंटोनमेंट एक्ट को भी मॉडिफाई नहीं करेगा। यानी कि ये तीन एक्ट दिए हुए हैं, इस एक्ट के अंतर्गत दिया गया कोई भी प्रोविजन अगले जो तीन एक्ट हैं उनको बिल्कुल भी छेड़छाड़ नहीं करेगा, उनके साथ कोई भी दिक्कत नहीं करेगा। तो ये था हमारा सेक्शन नंबर two four five six. I hope आपका क्लियर हो चुका होगा। डेफिनेशन क्लॉज में अगर अभी भी आपके मन में कोई डाउट रह गया है तो आप हमें नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए keep working hard and all the very best.
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए Competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम कोको।